हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आज हम बची हुई ऊन से बहुत ही सुंदर लेडीज या girls socks बनाएंगे, जिसको बनाना बहुत आसान है, बहुत जल्दी बन जाती है, देखने में बहुत सुंदर लगती है, इसमें वूल भी बहुत कम लगती है। तो फ्रेंड मेरे पास ये बची हुई ऊन थी तो मैंने ये ले लिया। आपके पास जो भी कलर हो आप वो ले सकते हैं। ये वर्धमान की थ्री प्लाई की वूल है, दस नंबर की सिलाई ली है मैंने। ये छियासी फंदे डाले हैं, सीधी साइड उल्टी साइड दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुनते फ्रेंड मैंने इसकी एक दो तीन चार चार पलवाइस रो बनाई है, यानी आठ सिलाई की हैं। और नौवीं सिलाई मैंने सीधी साइड से सभी फंदों को मैंने उल्टा उल्टा बुना है। अब हम उल्टी साइड पे हैं, उल्टी साइड पे हम वूल चेंज करेंगे। पहला फंदा उतार लेंगे, सभी फंदों को फ्रेंड्स हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स हम ये पूरी रो यहाँ तक कंप्लीट करके हम सीधी साइड पे आएंगे। तो फ्रेंड्स सीधी साइड पे आ गए हैं। सीधी साइड पे क्या करेंगे, पहला फंदा उतार लेंगे, इस फंदे को काउंट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात फंदे हमने उल्टे बुन लिए। वूल दूसरी तरफ ले जाएंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, फिर वूल अपनी तरफ लाएंगे, फिर एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात फंदे उल्टे बुनेंगे, वूल दूसरी तरफ ले जाएंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, वूल अपनी तरफ, फिर एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात फंदे हम उल्टे बुनेंगे, वूल दूसरी तरफ ले जाएंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, वूल अपनी तरफ, फिर सात फंदे उल्टे बुनेंगे, दो तीन चार पाँच छः सात, सात फंदे उल्टे बुन लिए, वूल दूसरी तरफ, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, वूल अपनी तरफ लाएंगे, फिर सात फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात फंदे उल्टे बुन लिए, वूल दूसरी तरफ, फिर एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। इस तरफ से फ्रेंड हम सात फंदे उल्टे बुनेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। इस तरह से पूरी रो कंप्लीट करके हम फिर उल्टी साइड पे आएंगे, अपनी तरफ लाएंगे। लास्ट में हमारे पास एक दो तीन चार पाँच छः फंदे बचते हैं, तो छः फंदे हम लास्ट में बुन लेंगे। उल्टी साइड पे आ गए हैं फ्रेंड्स, तो हमने बेस कलर वाली वूल को हमने कट कर दिया। तो उल्टी साइड पे पहला फंदा उतार लेंगे। अब सभी फंदों को फ्रेंड्स हम उल्टा उल्टा बुनेंगे।
अब सभी फंदों को फ्रेंड्स हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स हम ये पूरी रो यहाँ तक कंप्लीट करके हम सीधी साइड पे आएँगे। तो फ्रेंड्स सीधी साइड पे आ गया। सीधी साइड पे क्या करेंगे, पहला फंदा उतार लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात फंदे हम उल्टे बुन लिए, वूल दूसरी तरफ। अब एक फंदा हम सीधा बुनते हैं, इस तरह से नहीं बुनेंगे, एक रो नीचे बुनेंगे इस तरह से, इस तरह से। वूल अपनी तरफ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात फंदे उल्टे बुन लिए, वूल दूसरी तरफ ले जाएंगे। एक फंदा हम सीधा बुनना है, हमने सीधा फंदा इस तरह से नहीं बुनना है, एक रो नीचे बुनेंगे इस तरह से। वूल अपनी तरफ, फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात फंदे उल्टे बुन लिए, वूल दूसरी तरफ ले जाएंगे। सीधा फंदा हम एक रो नीचे से बुनेंगे यहाँ से, वूल अपनी तरफ, फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात फंदे उल्टे बुन लिए, वूल दूसरी तरफ। अब ये सीधा फंदा है, इसको एक रो इस तरह से नीचे बुनेंगे, वूल अपनी तरफ, फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात फंदे उल्टे बुन लिए, वूल दूसरी तरफ ले जाएंगे। सीधा फंदा हमने इस तरह से नहीं बुनना, एक रो नीचे इस तरह से, इस तरह से बुनेंगे, वूल अपनी तरफ लाएंगे, फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात फंदे उल्टे बुन लिए, वूल दूसरी तरफ। ये सीधा फंदा है, इसको एक रो नीचे इस तरह से बुनेंगे, या यहाँ से नहीं बुनना, एक रो नीचे इस तरह से, यहाँ से।
इस तरह से बुनेंगे। तो इस तरह से ये पूरी रो कंप्लीट करके हम उल्टी साइड पे आएँगे। उल्टी साइड पे हमने सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुनना है। जिस साइड से हमने एक फंदा जो सीधा बुना है उसको भी हम उल्टी साइड से उल्टा बुनेंगे। तो सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके फिर हम सीधी साइड पे आएँगे। तो फ्रेंड्स सीधी साइड पे आ गए हैं, इस तरह से डिजाइन आएगा फ्रेंड्स। इस कलर की चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। तो हमारी यहाँ पे दो पलवाइस रो बन गई हैं। तो अब फिर सीधी साइड पे आ गए हैं। सीधी साइड पे पहला फंदा उतार लेंगे, वैसे ही हम बुनेंगे। सात फंदे हम उल्टे बुनने हैं, दो तीन चार पाँच छ सात, सात फंदे उल्टे बुन लिए। वूल दूसरी तरफ, ये फंदा सीधा बुनते हैं, इसको हमने इस तरह से नहीं बुनना, एक रो नीचे, वूल अपनी तरफ, फिर सात फंदे उल्टे बुनेंगे, दो तीन चार पाँच छ सात, सात फंदे उल्टे बुन लिए, वूल दूसरी तरफ ले जाएंगे। सीधा फंदा इस तरह से नहीं बुनना, एक रो नीचे इस तरह से बुनेंगे, वूल अपनी तरफ, फिर एक दो तीन चार पाँच छ सात, सात फंदे उल्टे बुन लिए, वूल दूसरी तरफ। ये सीधा फंदा है, इसको हम एक रो नीचे इस तरह से बुनेंगे। सात फंदे उल्टे बुन लिए, वूल दूसरी तरफ, ये सीधा फंदा है, इसको एक रो नीचे बुनेंगे इस तरह से। तो इस तरह से हम ये पूरी रो कंप्लीट करके हम उल्टी साइड पे आएंगे। उल्टी साइड पे सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके फिर हम सीधी साइड पे आएंगे। फ्रेंड ये इस, इस कलर की हमने टोटल आठ सिलाइयाँ करनी है। सीधी साइड पे जो हमने सीधा फंदा बुनना है वो हमने एक रो नीचे बुनना है। तो ये हमारी पांचवी सिलाई चल रही है, तीन सिलाइयाँ हम इसकी और करेंगे, यानी हम टोटल इसकी आठ सिलाइयाँ करेंगे। तो ये कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड्स फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो फिर मैंने इस कलर की आठ सिलाइयाँ कर ली हैं। तो हमारी यहाँ पे एक दो तीन चार, चार पलवाइस रो बनी है। तो इस तरह से ये डिज़ाइन आएगा। अब हम उल्टी साइड पे हैं, उल्टी साइड पे हम वूल चेंज करेंगे, पहला फंदा उतार लेंगे, सभी फंदों को फ्रेंड्स हम उल्टा उल्टा बुनेंगे।
उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स हम ये पूरी रो कंप्लीट करके हम सीधी साइड पे आएंगे। तो फ्रेंड्स सीधी साइड पे आ गए हैं। सीधी साइड पे पहला फंदा उतार लेंगे। अब एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात फंदों को उल्टा बुन लिया। फूल दूसरी तरफ ले जाएंगे। ये फंदा सीधा बुनते हैं हम, इसको एक रो नीचे बुनेंगे इस तरह से। फिर उसके बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात फंदे उल्टे बुन लिए। वो दूसरी तरफ ले जाएंगे। ये फंदा हम सीधा बुनते हैं लेकिन इसको एक रो नीचे बुनेंगे इस तरह से। सात फंदे उल्टे बुन लिए, वो दूसरी तरफ। ये फंदा सीधा बुनते हैं, इसको एक रो नीचे बुनेंगे इस तरह से। इस तरह से डिजाइन आएगा। तो फ्रेंड हमने क्या करना है, हमने सात फंदे हमने उल्टे बुनने हैं और जो सीधा फंदा है उसको हमने इस तरह से नहीं बुनना, उसको एक रो हमने नीचे से बुनना है इस तरह से। तो इस तरह से फ्रेंड हम हर कलर की आठ आठ सिलाइयाँ करेंगे। तो यहाँ पे चार पलवाइस रो बनेगी। जैसे येलो कलर की एक, दो, तीन, चार, चार पलवाइस रो बनी है, यानी हर कलर की हम आठ आठ सिलाइयाँ करेंगे। उल्टी सिलाई हमने सारी उल्टी उल्टी बुननी है। जो सीधा फंदा हम सीधी तरफ से बुनेंगे वो एक रो नीचे बुनेंगे और वूल हमने उल्टी साइड से ही चेंज करनी है। तो इस तरह से फ्रेंड्स हम ये बनाते जाएंगे। तो जितनी लेंथ सॉक्स की चाहिए उतनी बना के फ्रेंड्स फिर मैं आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड जितनी लेंथ मुझे इस सॉक्स के लिए चाहिए थी उतनी मैंने बना ली है। मैंने इसमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच कलर लगाए हैं। ये स्टार्टिंग में हमने बेस कलर लगाया है, तो यहाँ से हमने हर कलर की मैंने आठ आठ सिलाइयाँ की हैं। तो एक, दो, तीन, चार, चार चार पलवाइस रो बनी है। तो मैं टोटल पलवाइस रो बता देती हूँ कितनी बनी है। तो स्टार्टिंग में एक, दो, तीन, चार, पाँच,
ये पांच रो बेस कलर वाली वूल से बनी है।
उसके बाद फिर मैंने डिज़ाइन डाला है, तो उसमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सोलह हमारी ये रो होगी और पाँच ये इक्कीस पलवाइस रो हमारी टोटल बनाई है। तो आप अपने पैर के हिसाब से ये पलवाइस रो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम उल्टी साइड पे हैं। उल्टी साइड पे, उल्टी साइड पे हम वूल चेंज करेंगे। पहला फंदा उतार लेंगे, बेस कलर वाली वूल लगाएंगे। सभी फंदों को फ्रेंड्स हम उल्टा उल्टा बुनेंगे।
उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स ये पूरी रो कंप्लीट करके फ्रेंड्स फिर हम सीधी साइड पे आएंगे। तो फ्रेंड्स सीधी साइड पे आ गए हैं, ये इस तरह से डिज़ाइन बनेगा फ्रेंड्स, ये देख लीजिए। तो फ्रेंड्स सीधी साइड पे आ गए हैं, ये हमारे टोटल 86 फंदे हैं। तो हम क्या करेंगे, पहले हम पहला फंदा उतार लेंगे, इस फंदे को काउंट करेंगे तो टोटल 22 फंदे हम उल्टे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सतारह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस। अब हम ये डिज़ाइन नहीं डालेंगे, जो हम एक फंदा सीधा बुनते थे वो नहीं डालेंगे। मैंने बाईस फंदों को उल्टा उल्टा बुन लिया है। अब इस साइड देखिए बाईस फंदे इस साइड होंगे, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, और बीच में दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस, छब्बीस, अट्ठाईस, तीस, बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस, अठतीस, चालीस, बयालीस। बयालीस फंदे सेंटर में है। तो हम क्या करेंगे, बयालीस फंदों का हम दो फंदों का एक करेंगे तो सेंटर में हमारे पास इक्कीस फंदे रह जाएंगे। तो फ्रेंड्स सेंटर में हमने दो फंदों का एक कर लिया, तो यहाँ पे इक्कीस फंदे हो गए। तो यहाँ पे लास्ट में दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, तो यहाँ पे बाईस फंदे हैं। इन बाईस फंदों को हम उल्टा उल्टा बुन लेंगे। उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स ये पूरी रो कंप्लीट करके उल्टी साइड पे आएंगे। उल्टी साइड पे हमने सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुनना है, कोई फंदा कम नहीं करना। सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके हम सीधी साइड पे आएंगे। फ्रेंड्स सीधी साइड पे आ गए हैं। सीधी साइड पे मैंने बाईस फंदों को उल्टा उल्टा बुन लिया है। बाईस फंदे हमारी इस साइड है, बीच में जो हमारे इक्कीस फंदे हैं, क्योंकि हमने बयालीस फंदों का दो फंदों का एक किया तो इक्कीस फंदे हमारे सेंटर में हैं। तो अब हम इक्कीस फंदों का दो फंदों का एक करेंगे। तो सबसे पहले हम बीस फंदों का दो फंदों का एक करेंगे तो दस फंदे रह जाएंगे।
तो फ्रेंड बीस फंदों का हम दो फंदों का एक किया तो यहाँ पे दस फंदे रह गए। ये इक्कीसवां फंदा है तो हम एक फंदा इस साइड से ले लेंगे तो दो फंदों का एक कर देंगे। तो इस साइड भी हमारे बाईस फंदे ही रहेंगे। दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, इक्कीस और एक बाईस। बाईस फंदे इस साइड ही रहेंगे। तो इन फंदों को हम उल्टा उल्टा बुन लेंगे। उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके हम उल्टी साइड पे आएँगे। उल्टी साइड पे सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके फिर हम सीधी साइड पे आएँगे। उल्टी साइड पे हमने कोई भी फंदा कम नहीं करना। फ्रेंड सीधी साइड पे आ गए हैं। सीधी साइड पे मैंने बाईस फंदों को उल्टा उल्टा बुन लिया है। बाईस फंदे हमारे इस साइड है, बीच में हमारे पास दस फंदे हैं। तो अब दस फंदों का हम दो फंदों का एक करेंगे। दस फंदों का दो फंदों का एक कर लिया तो यहाँ पे पांच फंदे रह गए हैं। उसके बाद फ्रेंड ये हमारे बाईस फंदे हैं। इन फंदों को हम उल्टा उल्टा बुन लेंगे। उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स हम ये पूरी रो कंप्लीट करके हम उल्टी साइड पे आएंगे। उल्टी साइड पे सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन के, कोई फंदा कम नहीं करना, सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके हम सीधी साइड पे आएंगे। तो फ्रेंड सीधी साइड पे आ गए हैं। सीधी साइड पे फ्रेंड इस तरह से ये आएगा हमारा डिज़ाइन, ये देखिए इस तरह से आएगा। तो सीधी साइड पे आ गए हैं। बाईस फंदे हमारे इस साइड है, बाईस फंदे इस साइड है, बीच में पांच फंदे हैं। तो टोटल हमारे फोर्टी नाइन, उनचास फंदे हो गए हैं। अब हम कोई भी फंदा कम नहीं करेंगे। अब एक बार फिर सभी फंदों को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स हम ये पूरी रो कंप्लीट करके उल्टी साइड पे आएंगे। उल्टी साइड पे एक बार फिर सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके फिर हम सीधी साइड पे आएंगे। सीधी साइड पे आ गए हैं। सीधी साइड पे हम क्या करेंगे, सभी फंदों को बंद कर देंगे। दो फंदों का एक किया, इस फंदे की सिलाई में लिया, दो फंदों का एक किया, इस फंदे को सिलाई में लिया, दो फंदों का एक किया, इस फंदों की सिलाई में लिया। तो इस तरह से फ्रेंड्स हम सभी फंदों को यहाँ तक बंद कर देंगे। तो फ्रेंड्स मैंने सभी फंदों को बंद कर दिया है। अब इस सॉक्स की हम सिलाई करेंगे। ये सीधी साइड है, इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई करेंगे।
तो फिर मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई कर ली है। अब इस सॉक्स को हम सीधा करेंगे। अब इस सॉक्स में कितनी वूल लगी है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। फ्रेंड 21 ग्राम वूल में ये हमारी सॉक्स बनकर तैयार हो गई है। दोनों सॉक्स में सिर्फ 42 ग्राम वूल लगेगी। इसके साथ ही फ्रेंड बची हुई ऊन से बहुत ही सुंदर और आसान डिज़ाइन में लेडीज़ या girls socks बनकर तैयार हो गई है। फ्रेंड ये देखिए, देखने में बहुत सुंदर लग रही है। पीछे की साइड फ्रेंड इस तरह से दिखाई देगी और नीचे की साइड फ्रेंड इस तरह से दिखाई देगी। ये सॉक्स 6 और 7 फुट साइज वालों को बड़े आराम से आ जाएगी। तो फ्रेंड वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब के साथ बेल बटन को दबाना मत भूलिए ताकि जो मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।